Welcome back dear subscribers. तो आज की इस video par main aapko dikhane वाला हूं कैसे आप capcut में ही ai video editing कर सकते हो, मतलब viral ai avatar video editing कर सकते हो। जी हां, अब आपको ai video बनाने के लिए किसी पेड वेबसाइट का यूज नहीं करना पड़ेगा। अब आप डायरेक्टली capcut के अंदर ही ai talking video बना सकते हो और साथ में उसमें वॉइस भी ऐड कर सकते हो। शायद आपको लग रहा हो मैं मजाक कर रहा हूं, लेकिन मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, मैं बिल्कुल सीरियसली बोल रहा हूं। आप capcut के अंदर ही ai video बना सकते हो। तो video पर एंड तक बने रहें, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कैसे क्या करना है। तो चलिए video को सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। सो ai video हम बनाने वाले हैं capcut की मदद से। तो आपके पास एक capcut ऐप होना चाहिए। अगर आपके पास एक capcut ऐप नहीं है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, मैं वहाँ पे आपको capcut के बारे में बता दूंगा। एंड capcut को यूज़ करने के लिए आपको किसी VPN से कनेक्ट होना पड़ेगा। तो मेरे पास सुपर VPN है, सो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। आपके पास जो VPN होगा आप उसे ओपन कर लेना। उसके बाद कनेक्ट के ऊपर क्लिक करके कनेक्ट कर लेना। अगर आपके पास VPN नहीं है तो आप इसे गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हो। Now connect हो जाने के बाद आप अपने capcut ऐप को ओपन करना, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। एंड हाँ, हमेशा आप इस बात का ध्यान रखना, capcut को यूज करने से पहले VPN से कनेक्ट हो जाना। ओके, then उसके बाद यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर आप क्लिक कर लेना। उसके बाद फोटोज़ वाले सेक्शन के ऊपर जाके जस्ट आप यहाँ से कोई इमेज सेलेक्ट करना जिसे अपने बैकग्राउंड में आप रखने वाले हो। लाइक मैं इस वाले इमेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड उसके बाद क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देते। तो यहाँ पे ये एक इमेज ऐड हो गया जो कि हम बैकग्राउंड में रखेंगे। एक ये स्टूडियो का इमेज है, ठीक है। इस तरीके का कुछ इमेज का लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ से गेन कर सकते हो। उसके बाद इस इमेज का ऊपर क्लिक करके इसका ड्यूरेशन आपको इंक्रीज़ करना है। अप्रॉक्स आप इंक्रीज़ कर लेना जितना टाइम तक का आप वीडियो बनाने वाले हो। लाइक मैं इसे जस्ट तीन मिनट तक इंक्रीज़ कर देता हूँ, ठीक है। इस तरीके से इंक्रीज़ कर देना। उसके बाद इसका जो रेशियो है उसे आपको चेंज करना होगा। लाइक अगर आप यूट्यूब के लिए बना रहे हो तो अलग, रील के लिए बना रहे हो तो अलग रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे स्क्रॉल करना, रेशियो का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर लेना। अगर आप रील वीडियो या फिर शॉर्ट्स वीडियो बना रहे हो तो नाइन इस टू सिक्सटीन, अगर आप यूट्यूब का लॉन्ग फॉर्म वीडियो बना रहे हो तो ये वाला, ठीक है। तो नाइन इस टू सिक्सटीन को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अपने फ़ोटो के ऊपर आपको क्लिक करना या फिर बैकग्राउंड के ऊपर एंड इसे पूरा अच्छे तरीके से यहाँ पे जूम कर देना, ठीक है। लाइक मैंने इस तरीके से यहाँ पे इसे जूम कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पे ये जो टेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है ना, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करो तो आपको एक AI writer का ऑप्शन मिलेगा।
इसके ऊपर आप क्लिक कर देना। इसकी मदद से आप यहाँ पे स्क्रिप्ट लिखवा सकते हो। लाइक आपको जिस भी टाइप का स्क्रिप्ट चाहिए वो आप यहाँ पे लिख देना। जैसे कि हम यहाँ ये लिख सकते हैं कि generate YouTube script on topic, जो आपका टॉपिक होगा, तो जो भी आपका टॉपिक होगा वो आप यहाँ पे लिख देना। मैं जस्ट यहाँ पे एक सिंपल सा टॉपिक लिखता हूँ, how to make money online, and उसके बाद आपको जस्ट यहाँ पे डन कर देना है, ठीक है। तो जैसे आप डन करोगे थोड़ा सा यहाँ पे प्रोसेसिंग होगा, उसके बाद आपको यहाँ पे एक स्क्रिप्ट मिल जाएगा। उस स्क्रिप्ट का यूज़ करके आप यहाँ पे एआई वीडियो को बना सकते हो। कैसे बनाना है बहुत सिंपल है, जस्ट आप यहाँ देख पा रहे हो आपको स्क्रिप्ट मिल चुका है। उसके बाद आप जस्ट यहाँ पे नेक्स्ट का आपको ऑप्शन मिलेगा या फिर कंफर्म का, तो कंफर्म के ऊपर आप क्लिक कर देना। इसके ऊपर जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे तीन ऑप्शन आएगा, एक ऐड टेक्स्ट ओनली का ऑप्शन आएगा, इसको अगर आप सेलेक्ट करोगे तो सिर्फ टेक्स्ट लिखा जाएगा। अगर आप टेक्स्ट टू स्पीच को सेलेक्ट करोगे तो टेक्स्ट रहेगा और साथ ही में ऑडियो रहेगा। बट आपको सेलेक्ट करना है ऐड एआई कैरेक्टर, मतलब कि थर्ड वाला। इसे आप सेलेक्ट करोगे तो टेक्स्ट भी रहेगा, ऑडियो भी रहेगा और कैरेक्टर भी रहेगा, ठीक है। उसके बाद ऐड टू ट्रैक के ऊपर क्लिक कर देना। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे काफ़ी सारे कैरेक्टर देखने को मिलेंगे जिन्हें आप यूज कर सकते हो, ठीक है। लाइक आपको यहाँ पे काफ़ी सारे मिलेगा, लोड हो जाए मैं के बाद आपको दिखाता हूँ, ठीक है। लाइक आप यहाँ देख सकते हो काफ़ी सारे आपको लेडी कैरेक्टर मिल जा रहे हैं। आप यहाँ पे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे जस्ट मेल कैरेक्टर भी देखने को मिलेंगे। तो जो आप यहाँ पे चूज़ करना चाहते हो उसे आप चूज़ कर सकते हो। लाइक अगर आपको मेल में चूज़ करना है तो अपने टॉपिक के हिसाब से कर लेना। जैसे कि अगर कोई हमें मनी के बारे में बता रहा है तो वो खुद थोड़े रिच होने चाहिए। लाइक ये जो पर्सन है वो लग रहा है कि हाँ थोड़े रिच हैं। तो इस टाइप को जो भी आपको मीन्स कैरेक्टर सूटेबल लगता है आपकी वीडियो के टॉपिक के अकॉर्डिंग, उस कैरेक्टर को आप सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद आप यहाँ पे डन कर देना, ठीक है। डन करने के बाद आपको सिर्फ थोड़ा सा वेट करना होगा। ये जो जनरेटिंग है ये जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा आपके वीडियो में यहाँ पे एआई ऑडियो और टेक्स्ट दोनों ऐड हो जाएंगे। उसके बाद एक और छोटा सा प्रोसेसिंग होगा एंड आपका जो वीडियो है वो बन जाएगा। और मैं आपको एक कमाल की चीज़ बताऊं, आपका ये जो कैरेक्टर होगा ना ये सिर्फ बोलेगा और अपनी आंखों को ही ब्लिंक नहीं करेगा, बल्कि अपने हैंड्स को, अपने बॉडी पोस्चर को भी चेंज करेगा, जिससे कि ये बिल्कुल रियल टाइप का लगेगा, ठीक है। मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ, ये प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाए then. Okay, तो प्रोसेसिंग कंप्लीट हो चुका है एंड यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो कैरेक्टर है वो जस्ट बोलने भी लगा है। और ये सारा हमारे यहाँ पे टेक्स्ट है, इन्हें आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो। लाइक इसे थोड़ा सा यहाँ पे एडजस्ट कर लेते हैं और उसके बाद इसका आप फॉन्ट वगैरह भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि स्टाइल के ऊपर आप जाओगे तो यहाँ पे आपको सारा चीज़ कस्टमाइज़ करने का ऑप्शन मिल जाएगा, टेम्पलेट मिलेगा कि किस तरह का आप टेक्स्ट का एनिमेशन रखना चाहते हो। लाइक हम इसे रख लेते हैं तो एक एक टेक्स्ट करके आएगा। Then font का ऑप्शन मिलेगा तो आप यहाँ पे फॉन्ट वगैरह चेंज कर पाओगे।
काफ़ी सारे आपको यहाँ पे फॉन्ट्स देखने को मिल जाते हैं, इनमें से जो आपको सही लगता है उसे आप सेलेक्ट कर लेना। लाइक मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर स्टाइल के ऊपर आप क्लिक करोगे तो कलर वगैरह आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, शैडो ये सब दे सकते हो। लाइक मैं इन्हें ऑफ कर देता हूँ। इफेक्ट वाले ऑप्शन में आप जाओगे तो काफ़ी सारे आपको इफेक्ट वगैरह मिल जाएंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हो ये सब इफेक्ट्स, ठीक है। तो जैसा भी आपको अपने टेक्स्ट को एडिट करना होगा आप यहाँ से कर लेना। उसके बाद एनिमेशन का आपको ऑप्शन मिलेगा, एनिमेशन में भी आपको काफ़ी सारे एनिमेशन मिल जाएंगे। तो इनमें से कोई सा भी एनिमेशन आप यूज़ कर सकते हो। लाइक इस टाइप के काफ़ी सारे आपको एनिमेशंस यहाँ पे देखने को मिल जा रहे हैं, आप देख पा रहे हो, ठीक है। तो जो आपको सही लगेगा उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। लाइक मैं ये एक्सपेंड को सेलेक्ट कर लेता हूँ, काफ़ी अच्छा एनिमेशन है। उसके बाद डन कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से करके जस्ट आप अपने टेक्स्ट को यहाँ पे एडिट कर सकते हो, ओके। अब उसके बाद आप यहाँ पे बैक करके जस्ट ओवरले के ऊपर क्लिक करके अपने कैरेक्टर के ऊपर क्लिक करके इसे भी एडिट कर सकते हो, जैसे कि इसका साइज वगैरह आप इंक्रीज़ कर सकते हो, ठीक है, सो that कि क्लियरली दिखे, ओके। एंड उसके बाद जो जो चीज़ें आप यहाँ पे बोल रहे हो उससे रिलेटेड कुछ आप इमेज क्लिप्स वगैरह भी ऐड कर सकते हो अपने वीडियो को और भी ज़्यादा इंगेजिंग बनाने के लिए। लाइक यहाँ पे मनी वगैरह के बारे में बोला जा रहा है तो आप यहाँ पे ओवरले से अगर आप मनी का इमेज ऐड कर दो तो आपका जो वीडियो होगा वो और भी ज़्यादा बढ़िया लगेगा, ठीक है। तो ऐड ओवरले के ऊपर क्लिक करना एंड यहाँ से कोई एक आप मनी का इमेज ऐड कर देना। लाइक मैं ये डॉलर साइन को सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, जो कि पैसा का ही एक सिंबल होता है, इसे सेलेक्ट करके ऐड कर लेते हैं। उसके बाद अगर आपको इसे अपने कैरेक्टर के पीछे भेजना है तो यहाँ स्क्रॉल करके आप जस्ट लेयर के ऊपर जाना, वन के ऊपर क्लिक कर देना, ये पीछे चला जाएगा। Then जहाँ एडजस्ट करना हो वहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हो इसे, जैसे कि यहाँ एडजस्ट कर देते हैं। उसके बाद अगर आपको इसका बैकग्राउंड हटाना है, लाइक आप यहाँ पे जस्ट कटआउट के ऊपर आ जाना, ठीक है, ये जो कटआउट का ऑप्शन है इसके ऊपर आना, क्रोमा का ऑप्शन मिलेगा। Then यहाँ से इसका वाइट कलर को सेलेक्ट कर लेना। फिर इंटेंसिटी के ऊपर जाके इंटेंसिटी इंक्रीज़ कर दोगे तो वाइट कलर हट जाएगा। अब ये पीएनजी ऐड हो गया, तो आप इसे यहाँ पर रख सकते हो, जिससे कि आपका वीडियो और भी ज़्यादा एंगेजिंग बनेगा। अगर आपको इसे में एनिमेशन वगैरह ऐड करना है तो एनिमेशन के ऊपर क्लिक करना, कोई सा भी एनिमेशन आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो जो आपको पसंद आएगा, ठीक है, या फिर जो आपके वीडियो क्लिप के अकॉर्डिंग सूटेबल होगा। तो इस तरीके से करके जस्ट आप यहाँ पे और भी इसमें चीज़ें ऐड करके अपने एआई वीडियो को और भी ज़्यादा इंगेजिंग बना सकते हो। उसके बाद इसमें अगर आप बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड कर दो तो और अच्छा लगेगा। सो जस्ट ऑडियो के ऊपर जाना एंड साउंड के ऊपर जाके यहाँ पे क्लिक करना, फ्रॉम डिवाइस के ऊपर क्लिक करके जस्ट अलाउ कर देना है और आपको यहाँ पे अपना बैकग्राउंड म्यूजिक को सेलेक्ट कर लेना है। लाइक ये वाला मैं यूज़ करना चाहता हूँ तो इसे सेलेक्ट कर लेंगे और ये एक बैकग्राउंड म्यूजिक है तो इसके ऊपर क्लिक करके इसका वॉल्यूम आप कम कर लेना है, ठीक है। वॉल्यूम के ऊपर जाके इसे कम कर लेना है, लाइक टेन परसेंट तक रख सकते हो। तो इस तरीके से करके आप जस्ट यहाँ पे एडिटिंग कर सकते हो, बहुत ही ईजिली ए आई वीडियो बन जाते हैं, ठीक है। आप देख ही पा रहे हो। तो इस तरीके से आप इस ए आई वीडियो को बना लेना। बन जाने के बाद जस्ट आप यहाँ से एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करके एक्सपोर्ट कर सकते हो। इफेक्ट वगैरह आपको यहाँ पे पता ही होगा कि capcut में इफेक्ट ये सब मिल जाते हैं, इनकी मदद से आप इफेक्ट ये सभी अपनी वीडियो के ऊपर लगा सकते हो। ओके, तो एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना, सेव के ऊपर क्लिक कर देना, आपका जो वीडियो होगा वो आपके डिवाइस में सेव हो जाएगा। तो इस तरीके से ए आई वीडियो बनाई जाती है। I hope आपको हर एक स्टेप पता चल चुका है और अब आप आराम से capcut में ए आई वीडियो बना सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।